हेलो दोस्तों, Aadhar Study में एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, रीट और CTET 2020 को लेकर अपन शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन कर रहे थे। दोस्तों, शिक्षा मनोविज्ञान में जो अपना पिछला वीडियो था वो थॉर्नडाइक के अनुबंधन सिद्धांत पर आधारित था, बॉन्ड थ्योरी जिसको बोलते हैं। अपन ने पिछले वीडियो में देखा था कि थॉर्नडाइक ने किस प्रकार एक भूखी बिल्ली पर प्रयोग करके अपने तीन मुख्य नियम और पांच गौण नियम दिए थे। तीन मुख्य नियम में तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, परिणाम या प्रभाव का नियम, ये तीन मुख्य नियम थे और पांच गौण नियम दिए थे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे एक रूसी शरीर शास्त्री मनोवैज्ञानिक है जिनका नाम है पावलोव, और इन्होंने अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत दिया था, जिसको शास्त्रीय अनुबंधन भी बोलते हैं, क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी भी बोलते हैं। दोस्तों, ये जो पावलोव थे, इनको इस प्रयोग पर इनको नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था और यहाँ से आपकी रीट की एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और स्टूडेंट सबसे ज्यादा यहीं पर कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि इसमें यूसीआर और सीआर को लेकर सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपका सारा कंफ्यूजन दूर कर दूंगा। अगर आपने पहले से भी इस थ्योरी के बारे में पढ़ रखा है और आपको कोई कंफ्यूजन है तो वो कंफ्यूजन आज आपका दूर होने वाला है। और अगर आप पहली बार इस थ्योरी को पढ़ रहे हैं तो आपको भविष्य में कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं पावलोव का अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत या अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत को शास्त्रीय अनुबंधन भी बोला जाता है, क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी। आपको इंग्लिश में भी टर्म ध्यान में रखना है क्योंकि हिंदी में कई नामों से दे सकता है और इंग्लिश में इसको कंडीशनिंग थ्योरी या क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी के नाम से वो पूछेगा। दोस्तों, ये जो पावलोव शरीर शास्त्री वैज्ञानिक थे, ये भी आपको ध्यान में रखना है कि पावलोव जो थे वो शरीर से संबंधित मनोवैज्ञानिक थे और उन्होंने ये जो प्रयोग किया था ये सन 1904 में प्रयोग किया था और ये रूस के रहने वाले थे। ये जो अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत है, इस अनुकूलित अनुक्रिया का मतलब होता है कि अस्वाभाविक उत्तेजक के प्रति आप स्वाभाविक क्रिया करते हो। कोई ऐसा उत्तेजक है जो अस्वाभाविक है लेकिन उसके प्रति आप स्वाभाविक क्रिया कर रहे हो, इसको लेकर इन्होंने ये अपना सिद्धांत दिया था। ये सिद्धांत क्या था इसके बारे में अपन बात करते हैं। तो पावलोव जो थे उन्होंने ये सिद्धांत 1904 में दिया और अपना ये प्रयोग कुत्ते पर प्रयोग किया था। ये आपको जानवर का नाम भी ध्यान में रखना है क्योंकि ये भी एग्जामों में पूछा जा चुका है कि पावलोव ने किस जानवर पर प्रयोग किया, तो कुत्ते पर प्रयोग किया और सन 1904 में अपना ये प्रयोग किया था।
अब ये प्रयोग क्या था इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, जो पावलोव थे, इनका पूरा नाम आईपी पावलोव इनका पूरा नाम था और ये रूस के वैज्ञानिक थे। इन्होंने एक कुत्ता पाल रखा था और वो जो कुत्ता था, जब उस कुत्ते को भोजन के भोजन दिया जाता था तो उसके मुंह से लार निकलती थी, जो कि एक स्वाभाविक क्रिया है। हर जानवर के मुंह से लार निकलती है जब वो खाने की चीज सुगंध महसूस करता है तब। तो पावलोव के दिमाग में ये प्रयोग आया, तो इन्होंने क्या किया, उस कुत्ते को एक जगह बांधा और उसको खाने के लिए कुछ भी देने से पहले एक घंटी बजाता, एक घंटी काम में लेते वो और खाने के लिए देते और साथ साथ घंटी भी वो बजाते। तो दोनों क्रियाएं साथ साथ कर रहे थे। अब यहाँ पर बात करने की बात यह है कि स्वाभाविक उत्तेजक क्या है और अस्वाभाविक उत्तेजक क्या है। तो जो घंटी का वो प्रयोग कर रहे थे वो अस्वाभाविक उत्तेजक है और जो खाना है वो स्वाभाविक उत्तेजक है। तो खाना देने के साथ वो एक घंटी भी बजाते थे। धीरे धीरे ये क्रिया उन्होंने डेली की, डेली रूटीन में ये चीज की। फिर उन्होंने इसमें बदलाव किया, उन्होंने भोजन न देकर सिर्फ घंटी बजाई और सिर्फ केवल घंटी बजाने से कुत्ते के मुंह में लार आने लगी। और इस लार को वेरीफाई करने के लिए, चेक करने के लिए उन्होंने उसकी कुत्ते के ऑपरेशन किया था और वहां पर एक नली लगाई थी जिसमें से वो लार का कलेक्शन कर सकता था और कुत्ते को बांध रखा था और उसको खाने के लिए जब भी, भी वो कुछ देते तो उसके साथ घंटी बजाते, जो अस्वाभाविक उत्तेजक का कार्य करता था। भोजन जो है वो एक स्वाभाविक उत्तेजक है और उस अस्वाभाविक उत्तेजक के प्रति वो क्रिया कुत्ता क्या कर रहा है कि वो अपनी मुंह से, उसके मुंह से लार निकल रही है, जबकि भोजन को देखकर लार निकलनी चाहिए थी। ये प्रयोग पावलोव ने किया था और इसी के आधार पर उन्होंने कुछ अपने सिद्धांत दिए थे जिनकी वजह से इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था। ये जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा, जाता है पावलोव के प्रयोग के अनुबंधन का निर्माण, यहां से लोग स्टूडेंट्स सबसे ज्यादा कंफ्यूज होते हैं, तो मैं वो कंफ्यूजन आपका दूर कर देता हूं। प्रयोग से पहले की स्थिति या प्रयोग की स्थिति, यहाँ पर जो प्रयोग किया गया उसकी क्या स्थिति है वो है उद्दीपन, जिसको इंग्लिश में स्टिमुलस बोला जाता है। उद्दीपन अर्थात आप किसके प्रतिक्रिया करने वाले हो या कर रहे हो, वो उद्दीपन एक तो होता है अस्वाभाविक जिसको सीएस बोलते हैं, और एक होता है स्वाभाविक अर्थात यूसीएस। अब सीएस और यूसीएस क्या है मैं बता देता हूं। सीएस कंडीशनल स्टिमुलस और यूसीएस अनकंडीशनल स्टिमुलस, अर्थात अस्वाभाविक उद्दीपक और स्वाभाविक उद्दीपक। और यहाँ पे है स्वाभाविक अनुक्रिया अर्थात अनकंडीशनल रेस्पॉन्स, अनुक्रिया अर्थात रेस्पॉन्स। अब देखिए प्रयोग से पहले की स्थिति क्या है। अस्वाभाविक उत्तेजक या अस्वाभाविक उद्दीपक कुछ भी नहीं था, अर्थात यहाँ पर घंटी नहीं है, घंटी नहीं है। प्रयोग से पहले की जो स्थिति है उसमें घंटी नहीं है, सिर्फ भोजन है और भोजन को देखकर कुत्ते के मुंह में क्या आती है, लार आती है। ये एक स्वाभाविक क्रिया है जो प्रयोग से पहले की स्थिति है। अब प्रयोग के दौरान पावलोव ने क्या किया, अस्वाभाविक उत्तेजक दिया। अस्वाभाविक उत्तेजक क्या है, घंटी है। और स्वाभाविक उत्तेजक दोनों साथ साथ दिए। स्वाभाविक उत्तेजक क्या है, भोजन है, और कुत्ते के मुंह से क्या आती है, लार। ये प्रयोग के दौरान की स्थिति है। तो प्रयोग के दौरान सीएस भी मिला, यूसीएस भी मिला और यूसीआर भी मिला। अब प्रयोग के अंत में स्थिति, प्रयोग के अंत में स्थिति अस्वाभाविक उत्तेजक यहाँ पे भोजन नहीं दिया, तो क्या दिया, प्रयोग के अंत में स्थिति देखे तो सिर्फ और सिर्फ घंटी बजाई और स्वाभाविक उद्दीपक नहीं दिया, और क्रिया क्या हुई, स्वाभाविक क्रिया हुई, वही रेस्पॉन्स स्वाभाविक रेस्पॉन्स मिला, अर्थात कुत्ते के मुंह से लार आई, जबकि भोजन तो था ही नहीं, फिर भी लार आई। वो क्यों आई, क्योंकि घंटी की वजह से आई। ये घंटी बजाना और भोजन देना, इसके बीच में कुत्ते ने आपस में संबंध स्थापित कर लिया था। आपस में उन उसको दोनों को तो वो जोड़कर देखने लगा कि घंटी के साथ भोजन मिलता है। अब जब भोजन नहीं दिया, केवल घंटी बजाई, तो भी उसके मुंह से लार निकली। ये प्रयोग पावलोव ने किया था। तो I hope कि आपके दिमाग में से ये जो सी एस, यू सी एस और यू सी आर इनको लेकर जो कंफ्यूजन पैदा था वो क्लियर हो चुका होगा। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आगे बात करते हैं, इस सिद्धांत के आधार पर शरीर क्रिया विज्ञान का सिद्धांत है। ये शरीर पर आधारित एक विज्ञान का सिद्धांत है कि शरीर इस प्रकार रेस्पॉन्स करता है। इसमें उद्दीपन और प्रतिक्रिया में संबंध द्वारा सीखने पर बल दिया जाता है, अर्थात जो उद्दीपन है और जो प्रतिक्रिया है उसके बीच में आपस में संबंध होने पर सीखने पर बल दिया जाता है। आगे अपन बात करेंगे कि इस प्रयोग का शैक्षिक महत्व क्या है। इस अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत से संबंधित उन्होंने क्या नियम दिए हैं, इसके बारे में अपन चर्चा करते हैं। पहला जो नियम है समय सिद्धांत का नियम, अर्थात जो आप अस्वाभाविक उत्तेजक दे रहे हो और जो स्वाभाविक उत्तेजक दे रहे हो, इन दोनों के बीच में एक समय का सिद्धांत होता है। ऐसा नहीं होता कि आप जो कार्य कर रहे हो कि पहले आपने भोजन दिया, उसके दो घंटे बाद आप घंटी बजा रहे हो, तो उसका कोई इफेक्ट कुत्ते पर नहीं होगा।
भोजन के साथ साथ घंटी बजाई। इसको अपन इस रूप में भी जोड़कर दे सकते हैं कि कोई बालक अगर कोई अच्छा कार्य करता है, उसका अपना होमवर्क टाइम पे कंप्लीट करके लाता है, तो उसको तुरंत पुनर्बलन दिया जाता है, तुरंत उसको पुरस्कार या प्रोत्साहन दिया जाता है, तब वो उस पर प्रभाव डालता है। अगर वही पुरस्कार, वही प्रोत्साहन उसको काफी समय बाद, दो दिन बाद, तीन दिन बाद मिले तो उसका प्रभाव नहीं होता है। तो ये समय सिद्धांत इन्होंने दिया कि आप जो भी अस्वाभाविक उत्तेजक प्रयोग में ले रहे हो वो उसी समय प्रयोग में लिया जाना चाहिए। उसके बीच, दोनों उद्दीपकों के बीच समय का अंतराल जितना कम होगा उतना प्रभाव अधिक होगा। अगर समय का अंतराल ज्यादा है तो प्रभाव कम होगा। इसके बाद बात करते हैं तीव्रता का नियम। तीव्रता का नियम में अपन कह सकते हैं कि जो अस्वाभाविक उत्तेजक है उसका प्रभाव जो प्राकृतिक उत्तेजक है उसके मुकाबले अच्छा प्रभाव होना चाहिए, तब वो अपना प्रभाव, अपना तीव्रता उस पर दिखा पाता है। आगे बात करते हैं एकरूपता का नियम। अर्थात अपन ये कह सकते हैं कि जिस प्रकार कुत्ते को भोजन के साथ साथ घंटी बजाई जा रही थी, अगर ऐसा नहीं करके कभी घंटी बजाता, कभी कोई साउंड बजाता, कभी कोई म्यूजिक बजाता, तो उससे वो संबंध स्थापित नहीं कर पाता। उसमें एकरूपता होनी चाहिए। अर्थात आप किसी एक प्रयोग को सेम कंडीशन में बार-बार पुनरावर्ती द्वारा दोहराते हैं तभी वो इफेक्ट करता है। पुनरावर्ती का नियम अर्थात बार-बार किसी क्रिया को दोहराने से वो संबंध स्थापित हो जाता है। जिस प्रकार अगर आप अपने अपने घर पर हो और अगर किसी समय जब आप कमरे में प्रवेश करते हो तो कमरे में बिल्कुल अंधेरा रहता है, लेकिन आपको पता है कि स्विच कहाँ पर है। जब आप जाकर स्विच का बटन दबाओगे तो आपने नोटिस किया होगा कि आप हमेशा वही स्विच का बटन दबाते हो जिससे लाइट जलती है। कभी आपने ऐसे स्विच को टटोला नहीं, क्योंकि आपका जो बार-बार पुनरावर्ती होती है उससे संबंध इतना मजबूत हो चुका है कि आप अंधेरे में या आंख मीच कर भी अपनी लाइट ऑन कर सकते हो। इसी प्रकार अपन कह सकते हैं कि अगर आपके आपके घर में अंधेरा है तो भी आप अपने घर में कहीं भी आ जा सकते हो, लेकिन अगर आप किसी दूसरे के घर में हो तब आप ये क्रिया नहीं कर सकते, क्योंकि आपको पता नहीं है कि कौन सी चीज कहाँ पर रखी हुई है। तो ये पुनरावर्ती का जो नियम है उसके आधार पर अपन कह सकते हैं कि बार-बार किसी क्रिया को दोहराने से स्वभाव, वो चीज आपके स्वभाव में ढल जाती है। जिस प्रकार आप अगर किसी आप अपने घर पर हो और किसी के अगर आप कदमों की आहट भी सुनते हो तो उससे आपको पता चल जाता है कि ये कौन चल रहा होगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो जो कदमों की आहट है, जो चलने की आवाज है, उसका और जो संबंध आप देखते हो कि उस समय कौन चल रहा होता है, उसमें इतना गहरा संबंध हो जाता है कि आप बिना देखे ही केवल आवाज से भी पता कर सकते हो कि कौन चल रहा होगा। तो ये सब अनुबंधन या क्लासिकल अनुबंधन, शास्त्रीय अनुबंधन के सिद्धांत पर आधारित होता है।
आगे बात करते हैं व्यवधान का नियम। व्यवधान का नियम अर्थात आप कोई भी अनुबंधन स्थापित कर रहे हैं उसमें कोई भी शोरगुल, कोई भी व्यवधान नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये प्रयोग इफेक्ट में नहीं होगा। अब बात करते हैं दोस्तों इसका शैक्षिक महत्व क्या है। तो ये जो सिद्धांत है ये अनुशासन स्थापित करने, बालक को दंड और पुरस्कार देने की विधि जो होती है उस पर आधारित होता है और बालक के बीच में ये सहसंबंध स्थापित करता है। जो कक्षा कक्ष में सर, सर्वदृश्य सामग्री यूज में ली जाती है वो भी इसी सिद्धांत पर आधारित होती है। और ये जो सिद्धांत है, ये जो मंद बुद्धि बालक है, जो मूक बधिर बालक है, जो सुन नहीं सकते या कहीं देख नहीं सकते, कुछ बोल नहीं सकते, उन पर यह सबसे ज्यादा कारगर सिद्ध होता है। तो एक तो कोई भी बालक को दंड या पुरस्कार किस रूप में देना है, कब देना है, इस पर भी ये चर्चा करता है। उसको पुनर्बलन कब देना है, क्योंकि समय सिद्धांत इसमें दिया गया है। और कोई भी बालक आपस में किस प्रकार सीख पाता है, जैसे मान लो एक बालक है वो विद्यालय जाने के लिए आनाकानी करता है और विद्यालय में अगर आप उसको एक बार ले जाते हो तो वहां का जो शिक्षक है वो उसको टॉफी देता है। तो धीरे धीरे बालक क्या करता है, उस टॉफी के लालच में एक बंध बना लेता है, एक क्लासिकल अनुबंधन स्थापित कर लेता है कि वो विद्यालय उस टॉफी के बहाने जा रहा है। तो ये एक अनुबंध स्थापित करना माना जाता है। तो ये इसका शैक्षिक महत्व है कि बालक को किस प्रकार दंड या पुरस्कार दिया जाए और मंद बुद्धि या अस्वस्थ बालकों पर यह कारगर सिद्ध होता है। श्रव्य दृश्य सामग्री में भी ये काम में लिया जाता है। इसको लेकर आलोचना ये की गई है कि इस सिद्धांत में मानव को एक यंत्रवत माना गया है। इसमें अधिगम अस्थायी तब नहीं होता जब आपका जो अस्वाभाविक उद्दीपक है वो अपना प्रभाव छोड़ देता है तो अधिगम स्थापित नहीं होता। ये इस सिद्धांत को लेकर कुछ आलोचनाएं की गई है। तो आपको इस अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत के जो ये नियम है, ये नियम आपको ध्यान में रखने हैं। नियम है समय सिद्धांत का नियम, तीव्रता का नियम, एकरूपता का नियम, पुनरावर्ती का नियम और व्यवधान का नियम। यहाँ से जो एग्जामिनर है वो क्वेश्चन बना सकता है, कोई भी आपको एक उदाहरण दे देगा और उस उदाहरण के आधार पर आपको क्वेश्चन पूछ लेगा। जैसे उदाहरण के तौर पर आपको एग्जामिनर पूछ सकता है कि एक बालक को अच्छा कार्य करने पर उसका जो पुनर्बलन है वो उसको दो दिन बाद दिया जाता है, तो ये पावलोव के किस सिद्धांत की अवहेलना है? तो आपका आंसर होगा समय सिद्धांत की अवहेलना। इसी प्रकार किसी भी इस नियम पर आधारित आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और इसके शैक्षिक महत्व में अगर आप बालक से बालक को कुछ भी ऐसा नहीं बोले जो उसको भविष्य में जाकर उसके कुंठा या घृणा के रूप में परिवर्तित हो जाए, ये भी इसका एक शैक्षिक महत्व माना गया है कि बालक को ऐसा कुछ भी ना बोले, ऐसा व्यवहार प्रदर्शित ना करे जिसकी वजह से बालक के मन में कुंठा पैदा हो, घृणा पैदा हो। तो दोस्तों ये अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत है, इसके उपनाम आपको ध्यान में रखना है। इसको शास्त्रीय अनुबंधन भी बोलते हैं, इंग्लिश में क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी इसको बोला जाता है।
और अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत बोला जाता है। आपको ध्यान में रखना है, ये रूसी मनोवैज्ञानिक पावलोव के द्वारा किया गया और इस प्रयोग पर उनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा और आप हमारे telegram चैनल Aadhar Study से भी जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।